नमस्कार मैं हूँ अपनी चोधरी और आप देख रहे हैं अट प्रकास्टी जैसे कि आप सभी को पता ही हुगा चंडीगण में इन दिनों नगर निकम में मेरपद की कुर्सी के लिए सभी पार्टी अपना जोर रूफ लगा रही है इसी के साथ आपको बता दे जहां 24 को मतान हुआ था और 27 को रिजल्ट आया था जिसमें आप पार्टी ने सबसे ज़्यादा सीचे निकाली थी 14 सीचे निकाली थी तो वही बीजेपी ने 12 सीचे निकाली थी और एक पार्टी काले दल ने निकाली थी इसी के साथ ओंग्रिस पार्टी ने 8 सीचे निकाली थी उन्होंने वही एक संसत किरिन खेर की बोट अपने अंडर करा ली उसी के साथ साथ बात करें एक जो कॉंग्रेस पार्ची के जो बबला जी थे हरपरीत उनकी वाइप हरपरीत बबला उन्होंने भी अपना समर्थक पीचेपी पार्टी को दे दिया यानि अब 14 सीचे आप पा बताईए कि पार्ची में इतना फेर बदल चल रहा है खरीज फ्रोक्त का मामने चल रही है उसके उपर आप क्या कहने चाहिए नमस्कार जी देखो जिसमें पार्टी जो जॉइन करनी होती है उसको एलेक्शन से पहले करना चाहिए था ना कि एलेक्शन के बाद ये तो एक आप वह ड़ो कहा है ये उसके से लीकाल रा कि लोगों को धोका देना हो घृतrov नहीं सबंद पार्टी को बोड़ दी हैcial must nowके जीतने के बादा आप पार्टी बदल देतेmittel है तो बहुत दुक्त की बात होती है वहंदा है लोगों के के लिएस पार्टी के लिए ता आलकि ओ मन्जुद जी जैसे कि आपकी मदर चंडिगट से वोर्ड नंबर पाई से कोंगेस के प्रदियासी बलजिंदर कोट जी खड़ी थी तो नहीं आपकर आप भबला जी की बात करें जो कि आपके मामा जी है तो उनका एक दम से बीजेपी को समर्थर्म देने की पीछे क्या कारण रहा होगा वो तो आपको आप पड़ी दे हो सारी अख़बारों में लोग कहते हैं कि शायद पैसे के लिए करा है शायद उनके बेटे को हर्याना में सरकारी नौकरी देने के लिए करा है और जो मेरे उनके पत्नी हैं मेरी मामी जी हैं शायद उनको मेर्शिप के लिए भी आँ उन्होंने शायद बद्ला ऑब बीजी फिए जोईन करी अभी फिलाल वो मेर्शिप में फरस्ट नफ में नहीं खड़े हो ले पर मेरे को लग रहा है कि फोर टम पे जूरूट खड़े होंगे कि अभी ताजी ताजी नई बात है तो बाजपा सरकार बड़ी समझदारी से अपना खेल केलती है उन्होंने बोल गिया होगा कि आप अभी चुब बैटिये नई ताजी ताजी चीजें हैं चार साल में पर निसाना भी साधे हैं जिसमें से एक बयान उनका यह था कि जब वो कॉंग्रेस पार्टी में थे तो उनका दम घुटता था इसके उपर आप क्या कहते हैं 25 साल से अमेरिकार कॉंग्रेस पार्टी नहीं, 25 साल से उनका दम गुट रहा है, आप कहरा जाते हैं, इसी का दम गुटता है, तो बंदा उसी टाइम अवाद उठाता है, ये नहीं कि एलेक्शन जीतने के बाद उठाता है, ये सारी प्री प्लानिंग थी, उनको ये था कि मैं जो हमारे परदान है, सुबास चावला जी, जो बहुत अच्छी तरह उनने अपना केदार निभाया इन इलेक्शनों में, हार जीत तो हमेशा लगी रहती है, आप किसी एक बंदे पे इन्जाम नहीं लगा सकते हैं, पर अगर आप कहते हो कि एक ही बंदे करके पार्टी हार कि यह भी हो सकता है, और अगर इन्होंने भाजपर सरकार जोइन करनी थी, तो इलेक्शनों से पहले जोइन कर सकते थे, इनको शायद यह था कि देखते हैं, कि इस बार इस बार कॉंग्रेस की सरकार ही, खुद इंटर्वी में बोलते हैं कि बीच सीटे हमारी आनी थी, तो इलेक्शनों से पहले इनको पहला था अगर कॉंग्रेस की सप्ता बनी है तो इन्होंने देखा कि मैं पहले इलेक्शन रटता हूं कॉंग्रेस की सरकार आगी तो ठीक है, नहीं है पिजी जॉइन कर लूँगा, इसी के साथ उनका ये भी बिज़ बयान था कि वो कॉंग्रे तो फिर तो दुनिया में ऐसा कोई इसा कोई इनसान नहीं हो सकता जिसको खरीदा ना आजा सकते हाँ जिसका इमान अपने पार्टी के लिए जुड़ा हो और काफी सालों से एक ही पार्टी में रहा हो लोगों के लिए दिन रात खड़ा हो शयद वो ना बिके पर ये तो अब जाबिद करता है ना कि तो आप क्या क्या चाते हैं जुस्ताब से बबला जी ने एक दम से जीटने के बाद पार्टी बदल ली है पिछ पाषी को चुकरा दिया है आप भी यूट कॉंग्रेस के प्रेजिजेंट्ट है जिन्यल प्रेजिजेंट्ट आपका शोचना है कि क्या कारण रहा होगा जो बबला जी एक दम से ही पाषी चेंज करनी तो अगर इन्हों ने जो जादा सिचेहा और उनके मेर बने के जादा संबावना है अब दिखो एलेक्शन से पहले वो पवन बंसल जी और उनकी जो मेसिज है मेसिज बंसल जी को उन्होंने 28 सेक्टर लोड पूरी मार्केट उनको साथ लेके चले हैं यहां तक इन्होंने यह भी बोल दिया था कि यह रामसीता है मैं इनका लक्षमन हूँ अब तो ऐसे लोग कह रहे हैं कि यह तो रावन निकले उनके तो अगर इन्होंने जॉइन करना था तो लेक्षनों से पहले करते लेक्षन के बाद ही क्यों और जिस दिन जॉइनिंग करन उसके दो दिन बाद, जब इननों ने देखा कृटिजब हो गया, उसके दो दिन दाद ये ग्यान क्यूँ कि मैं तो सिरफ मैं अपने प्यार से बलबुदे पर आया हूं, मैं तो किसी, मैं ना बिक सकता हूँ, ना मैं बिकाऊ हूँ। ये उसे टाइम उनने प्रेस काफिएंस कर रहा हूं कि मैं अपने दिल से आया हूं मैं कोई बिक नहीं आया उसी टाइम बोलते हैं बाद में क्यों इस तरीके से आप बद्दर जी के बहांग जी है कभी आपने नीजी तोड से संफ़क्त साथ में की उनसे कोशिश की है इस निते पर बात करने की कोशिश की नहीं अभ वापस आना की है उनका फ्यूचर बहुत ब्राइट का इस पार्टी है तो अभी भी टाइम को जाला निकला नहीं हाथ से वापस आ सकते हैं और कॉंग्रेस को आगे बढ़ा सकते हैं अगर यह सोचे कि हैं अभी एक कॉंग्रेस पार्टी डूब रही है और मैं नाउसे चला वापस यह पंग्रेस पार्टी में वापस आ जाना चाहिए अगर वो इन कैस वापस फास बार्टी में अब क्वास अपने ऊंपनाए टेख यहां नियुक्त की उपर है नपनास एपक कोई इतना बड़ी बात नहीं, सब्सक्राइब हैं अभी आप हाली में आपने देखा है कि MLA जो पजाब से बाच्टर सरकार में गए थे वापस दस दिन में हपते के अंदर ही वो कॉंग्रेस पार्टी में वापस आगे दिल से उन्हें स्वागत किया वैसी इनका भी दिल से स्वागत करा जाएगा जैसा कि आपने देखा ही ऐसे कुछ एंफ खबरों को चानने के लिए बने रहे अद्ध प्रकास टीवी पर मैं आप देट्स वाप बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अद्ध प्रकास टीवी और बेल आइकन दबाना ना भूले